Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, ये सीरीज नंबर नवासी है एंड दोस्तों निशानेबाजी एंड तीरंदाजी से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सब एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरिज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। सबसे पहले हम बात करते हैं निशानेबाजी से पूछे हुए प्रश्नों की। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित हैं? तो अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित हैं? निशानेबाजी यानी shooting. Option number D correct है। जैसा कि दोस्तों अभिनव बिंद्रा जी निशानेबाजी यानी shooting से रिलेटेड हैं। इन्होंने बीजिंग ओलंपिक 2008 में 10 मीटर एयर राइफल की स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था, जो shooting में भारत का किसी व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला स्वर्ण पदक था। ठीक है, 2008 बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता था। इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2008 के बीजिंग ओलंपिक में भारत के किस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था? तो किस स्पर्धा में? निशानेबाजी में। और किसने जीता था? अभिनव बिंद्रा जीते थे। किसमें? 10 मीटर एयर राइफल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जसपाल राणा का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो किससे है? निशानेबाजी से है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। जसपाल राणा एक प्रमुख भारतीय निशानेबाज हैं। निशानेबाजी में उत्कृष्टता के लिए वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें अर्जुन पुरस्कार तथा वर्ष 2002 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, अपूर्वी चंदेला का संबंध है तो किससे है? निशानेबाजी से। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। एंड दोस्तों अपूर्वी चंदेला का संबंध निशानेबाजी से है। इन्होंने वर्ष 2014 में हुए ग्लासगो में संपन्न हुए 2014 का राष्ट्रमंडल खेल, 2014 का राष्ट्रमंडल खेल ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ था और ग्लासगो स्कॉटलैंड के 2014 के राष्ट्रमंडल खेल में अपूर्वी चंदेला ने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था। एंड 2018 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ संपन्न हुए थे? गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। इसमें उन्होंने रजत पदक 10 मीटर एयर राइफल में जीता था। ठीक है, 2014 में स्वर्ण पदक, 2018 के राष्ट्रमंडल में रजत पदक अपूर्वी चंदेला ने जीता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको देखना है यहाँ पे सूची वन सूची टू के बीच परस्पर जोड़े में कौन सही है, ये आपको बताना है, सही मिलान करना है। तो यहाँ पे है राजवर्धन सिंह, तो राजवर्धन सिंह किससे रिलेटेड है दोस्तों? राजवर्धन सिंह रिलेटेड है shooting से, ए का थ्री हो जाएगा, ठीक है। एंड सानिया मिर्जा किससे संबंधित है? सानिया मिर्जा है टेनिस से, बी का टू हो जाएगा। एंड नारायण कार्तिकेय किससे रिलेटेड है? तो नारायण कार्तिकेय रिलेटेड है किससे? फार्मूला वन से, ठीक है। नारायण कार्तिकेय फार्मूला वन से रिलेटेड है, तो सी का फोर हो जाएगा। And Anju Bobby George, Anju Bobby George किससे रिलेटेड है? एथलेटिक्स से, तो डी का वन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है अंजलि भागवत संबंधित हैं, तो अंजलि भागवत किससे रिलेटेड है दोस्तों? ये भी है निशानेबाजी यानी shooting से, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अंजलि भागवत एक प्रसिद्ध भारतीय निशानेबाज हैं। इन्हें वर्ष 2000 में अर्जुन अवार्ड और 2003 में राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है राजवर्धन सिंह राठौर निम्नलिखित में से किस खेल से संबंध है? तो निशानेबाजी से, shooting से। राजवर्धन सिंह राठौर दोस्तों, मेजर राजवर्धन सिंह राठौर ने एथेंस ओलंपिक 2004 की निशानेबाजी प्रतियोगिता में पुरुषों की डबल ट्रैम्प स्पर्धा में दूसरा स्थान लेकर स्वतंत्रता के बाद व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले ये प्रथम भारतीय बनने का गौरव हासिल किया। यानी कि दोस्तों निशानेबाजी में ओलंपिक में कौन कौन से पदक आए हैं उसका मैं डिटेल बताती हूँ। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले 2004 में एथेंस ओलंपिक में रजत पदक प्राप्त किया राजवर्धन सिंह राठौर निशानेबाजी में 25 मीटर डबल ट्रैम्प राइफल में। और दोस्तों ये राजवर्धन सिंह राठौर भारत के खेल एवं युवा मंत्री भी रह चुके हैं 2017 से 2019 तक। एंड दोस्तों उसके बाद 2008 में बीजिंग चीन ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक प्राप्त किया, यानी कि किसी वैयक्तिक स्पर्धा में प्रथम स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले अभिनव बिंद्रा जी बने। उसके बाद 2012 में निशानेबाजी में दो निशानेबाजी निशानेबाजी में दो पदक प्राप्त किए, एक रजत एक कांस्य पदक। कौन कौन प्राप्त किया? एक रजत विजय कुमार ने प्राप्त किया 25 मीटर रैपिड फायर में, एंड एक कांस्य गगन नारंग ने 10 मीटर एयर राइफल में प्राप्त किया 2012 के लंदन ओलंपिक में।
दोस्तों अब बात करते हैं तीरंदाजी से पूछे गए प्रश्नों के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है कि लिम्बाराम का संबंध है, लिम्बाराम का संबंध किससे है? तीरंदाजी से। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, यानी लिम्बाराम तीरंदाज, तीरंदाजी से रिलेटेड है। इन्हें वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में खेल क्षेत्र के प्रतिष्ठित सम्मान अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया एंड इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में बीजिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। उन्नीस सौ बानवे का बीजिंग चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। किसने? लिम्बाराम ने। नेक्स्ट है सुमेलित करना है। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ये आपको देखना है कि इसमें से कौन सुमेलित नहीं है। तो दोस्तों देखते हैं, पहला है क्लिकर। क्लिकर जो है किससे रिलेटेड है? तीरंदाजी से, ये सही है। बॉलस्ट्रा किससे रिलेटेड है? फेंसिंग यानी तलवारबाजी से। एरोजल किससे संबंधित है? गोल्फ से। क्यू फैक्टर किससे रिलेटेड है? साइकिल चालन से। यानी कि ये सभी ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, एक दो तीन चार सभी सही है, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ग्रीस में तीरंदाजी शिक्षक जाने जाते थे, यानी कि प्राचीन ग्रीस में जो तीरंदाजी का शिक्षा देते थे उस शिक्षक को क्या कहा जाता था? तो टैक्सोटस बोला जाता था, ठीक है। क्या बोला जाता था? टैक्सोटस, ठीक है। और ये तीरंदाजी में निपुण होते थे। तो दोस्तों ये था आज का सेशन निशानेबाजी एंड तीरंदाजी से जितने क्वेश्चंस आए हुए थे प्रीवियस ईयर में, तो सभी क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए थे। एंड दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों आपको करंट की चीजें ये याद रखना है कि राज्यवर्धन सिंह राठौर दो हज़ार आठ का दो हज़ार चार में जो निशानेबाजी में राज्यवर्धन सिंह राठौर ने रजत पदक जीता था वो पूछा जाता है बार बार। एंड दो हज़ार आठ का जो अभिनव बिंद्रा जी स्वर्ण पदक प्राप्त किए हैं ये भी बार बार पूछा जाता है। और आपसे पूछ सकता है दो हज़ार बारह में जिन्होंने दो निशान, निशानेबाजी में दो पदक प्राप्त किए हैं, एक रजत Vijay Kumar पच्चीस मीटर रैपिड फायर एंड एक कांस्य गगन नारंग दस मीटर एयर राइफल में, ठीक है। एंड दोस्तों दो हज़ार इक्कीस के टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी में कोई पदक नहीं प्राप्त किया है भारत ने। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।